Hello दोस्तों, मैं हूं ज्ञान और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसी ट्रिक दोस्तों कि अगर आप अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को यूज करते हैं, यूज करने के बाद अगर आप अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को यूज करते हैं, यूज करने पर जब आप कोई भी ऐप या किसी ऐप को अपडेट करते हैं या ऐप डाउनलोड करते हैं तो आपको कुछ इस तरह की प्रॉब्लम जो है देखने को मिलती है, जैसा कि मैं आपको स्क्रीन पर दिखाता हूँ। जब आप अपने प्ले स्टोर को ओपन करते हैं, किसी भी ऐप को डाउनलोड करते हैं तो आपको पेंडिंग की जो प्रॉब्लम है आपको दिखाई जाती है कुछ इस तरह से। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे ठीक करेंगे, तो वीडियो में बने रहिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना और बेल आइकन पर क्लिक कर देना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। जब आप प्ले स्टोर से कोई भी ऐप को डाउनलोड करते हैं तो आपको पेंडिंग की जो प्रॉब्लम है आपको दिखाई जाती है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना है गाइस, सबसे पहले जो है आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर ऐप को सिंपली ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको प्रोफाइल वाला आइकन जो आपको दिखाया जाता है प्ले स्टोर ओपन करने के बाद उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको फर्स्ट में ऑप्शन दिखाई देता है जनरल का, तो जनरल वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अकाउंट एंड डिवाइस प्रेफरेंस, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई जाएगा क्लियर डिवाइस सर्च स्टोरी, तो आपको इसको क्लियर कर देना है। इसको क्लियर करेंगे। इसको क्लियर करने के बाद आपको क्लियर विश लिस्ट ये ऑप्शन आपको दिखाई जाता है, इसको भी आपको क्लियर करना है। जब आप इसको क्लियर कर लेंगे, इसको क्लियर करने के बाद आपको वापस बैक करना है। बैक करने के बाद वापस आप सेटिंग के यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद आपको जो है नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आपको नेटवर्क प्रेफरेंस, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऐप डाउनलोड प्रेफरेंस, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ओवर एनी नेटवर्क या फिर ओवर वाईफाई, अगर आप वाईफाई से यूज करते हैं तो वाईफाई का सेलेक्ट करना है, अगर आप नेटवर्क अपने मोबाइल से यूज करते हैं तो डाटा नेट कर देना है और डन कर देंगे। डन करने के बाद आपको जो है यहाँ पर ऑटो अपडेट जो ऐप है इसको आपको do not auto update कर देना है। करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है यहाँ पर फैमिली के नीचे अबाउट का, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है प्ले स्टोर वर्जन, आपको इसको जो है प्ले स्टोर वर्जन में अपडेट प्ले स्टोर, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगर आपके अपडेट नहीं होगा तो यहाँ पर दिखाई जाएगा Play Store is up to date, got it कर देना है। मेरे ऑलरेडी अपडेट है, अगर आपके अपडेट नहीं होगा तो ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएगा। तो यहाँ पर ये अपडेट हो जाएगी। अपडेट होने के बाद आप इसको यहाँ से रिसेंटली हटा देंगे। हटाने के बाद आपको अपने मोबाइल के सेटिंग में जाना है।
सेटिंग में जाने के बाद आपको ऐप मैनेजमेंट ऐप लिस्ट पर ऐप इन्फो पर जाएंगे, ऐप लिस्ट पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको प्ले स्टोर जो ऐप होता है उसको आपको सर्च कर लेना है, गूगल प्ले स्टोर। आपको गूगल प्ले सर्विस पर नहीं क्लिक करना है, गूगल प्ले स्टोर पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको स्टोरेज पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको क्लियर कैच का ऑप्शन दिखाई देता है, इस पर क्लिक करना है। क्लियर डाटा का ऑप्शन दिखाई देता है, आपको इस पर भी क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको फोरेस स्टॉप इसको कर सकते हैं। फोरेस स्टॉप आप करने के बाद करने के बाद आपको जो है यहाँ से इसको हटा देंगे। हटाने के बाद आपको दो से पाँच मिनट का वेट करना है। वेट करने के बाद आप जब प्ले स्टोर में क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ से आप कोई भी ऐप को डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने में आपकी जो है पेंडिंग की जो प्रॉब्लम आपकी चल रही थी वो सॉल्व हो जाएगी। तो ऐसे करके आप पेंडिंग की जो प्रॉब्लम आपकी चल रही है उसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को subscribe करना और बेल आइकन पर क्लिक कर देना। Thank you watching in this video.